इस बीटे एक बड़ी खबार चोहू से जहांपर रेट परिक्षा में मुन्ना भाई गिरफतार किया गया परिक्षा देते हैं समय इसे पकड़ लिया गया है और परिक्षा थी आपको बता दें जो नकली और असली दोणों परिक्षा थी थे पुलिस ने पकड़ लिया है गोविंद गड़ के कालू का बास क्रिशना कॉलेज का ये पूरा मामला है पुलिस लगातार मामले की तफ्तीश में जुटी होई है रेट परिक्षा में एक मुन्नाबाई पकड़ा गया है परिक्षा देते समय दूसरा परिक्षार्थी पकड़ा गया और जादा जानकारी के साथ हमारे समवादता प्रदीप सोनी जुड़े है प्रदीप बताईए क्या ताजा अपडेट देशी कम्रूदिन मैं बता दू गोविंदगड के कालूकाबास गायों का ये पूरा मामला बताया जारा है जहां कश्रा कोलेज में जो परिक्षार्थी है उसकी जगह दमी परिक्षार्थी परिक्षा देते वक है फिलाव असली और नकली दोनों परिक्षार्थियों को पुलिस ने हिराफत में ले लिया है गोविंदगर थाना पुलिस उनको लेकर आई है जिन से पूस्तास की जा रही है जो डमी कंडिडेट बताया जा रहा है वार बिहार का बताया जा रहा है यानि कुल मिलाकर बात यह है कि वह डमी जो कंडिडेट है वह है असली जो परिक्षार्थी था उसकी जग़ा परिक्षा देने के लिए आया था लेकिन पुलिस ने समय रहते हैं उसे गिरबतार कर लिया अब देखें रिट की जो परिक्षा है उसको लेकर प्रसासन ने तमाम दावे किये थे किसी भी तरह से कोई पेपर लीग नहीं हो जिस तरह से निम्राना में पेपर लीग की बात सामने आई है इस तरह से परिशार्थी अभियर्थी लंबे समय से इस रीट को लेकर तैयारी कर रहे थे उनके हितों पर भी एक उठारगात होने की बात कही जाएगी तो जरूरत इस बात की है कि प्रसासन हला इस पूरी मुस्तवी के साथ में मुस्तव है बिलकुल मुना भाई जैसे लोग सक्रिय हैं पकड़े भी जा रहे हैं शुकरिया आपका प्रदीब जानकारी देने के लिए तो बिलाकर यह एक बड़ी कारवाई है और लगातार पुलिस कारवाईयां कर रही है मामले की तफ्तीश भी की जा रही है रीट परिक्षा में कई चिपट गटनाए देखने को मिल रही है हाला कि जो नकल गिरो हैं उनके खिलाफ कारवाईयां भी लगातार की जा रही है और चलिए सिदे जारा जानकारी के साथ हमारे समवारता मनमीर सिंग जुड़े हैं अजमेर से मनमीर रीट एक बड़ी परिक्षा है